दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है कि यूपी में जो है वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन या फिर viklang pension जितने भी हैं सभी में यहाँ पर आधार ऑथेंटिकेशन का जो है आ, सभी को निर्देश दे दिया गया है। जिनका ऑलरेडी यहाँ पर न्यू पेंशन अप्लाई किया है उनका यहाँ पर ये नहीं दिखा रहा है, लेकिन जिनके यहाँ पर काफ़ी पुराने पेंशन हैं, पेंशन प्राप्त कर रहे हैं, उन सभी का जो है यहाँ पर आधार ऑथेंटिकेशन का जो है प्रावधान चालू कर दिया गया है। ऐसे में दोस्तों यहाँ पर उन सभी जितने भी पुराने मेंबर हैं उन सभी के जो है वृद्धा पेंशन की जो स्कीम है उसमें mobile number नहीं link है। तो ऐसे में आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप जो है घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के भी थ्रू आप ये KYC कर सकते हैं कम्प्लीटली, बिल्कुल भी यहाँ पर हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आप ये करेंगे तो इस तरीके से करेंगे तो आपका यहाँ पर भी सक्सेसफुल हो जाएगा। तो चलिए आपको बता दें mobile number link से लेकर के आधार KYC तक पूरी वीडियो आपको बताएंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखें ध्यान से, ताकि कि आपका यहाँ पर कोई भी स्टेप छूटे ना, ताकि आपको यहाँ पर बाद में कमेंट ना करे कि हमसे जो है ये नहीं हो पा रहा है। तो इसलिए पूरा वीडियो को ध्यान से आप लोग देखें, mobile number link से लेकर के आधार KYC तक। तो दोस्तों अगर आपको इससे पहले की वीडियो देखनी है वो ऑलरेडी मैंने डाल चुका हूँ अपने चैनल पर, जिसे कि ऑथेंटिकेशन अपना कैसे करते हैं, तो ऑलरेडी वो वीडियो आप वॉच कर सकते हैं। और यहाँ पर ये दूसरा वीडियो हमारा जो पड़ने वाला। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
दोस्तों आप सभी को अपने क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है और यहाँ पर समाज कल्याण विभाग पेंशन की आधिकारिक वेबसाइट को यहाँ पर ओपन कर लेना, जिसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे रखा है। उस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर सिंपली से पहुँच जाएंगे। इस पोर्टल का इंटरफेस आपको इस तरीके से देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। और यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे तीनों कैटेगरी आपको यहाँ पर मिल जाती है, वृद्धा पेंशन, निराश्रित महिला पेंशन, विधवा पेंशन, यानी कि ये दिव्यांग पेंशन। अब आपका जो है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है जिसका आपको KYC करना है। तो यहाँ पर आप सबसे KYC करने से पूर्व mobile number हमें link करना है। तो mobile number link करने के लिए यहाँ पे चलते हुए नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, पुराने आवेदक पोर्टल पर अपना mobile number रजिस्टर करते हुए स्वयं अपना आधार को ऑनलाइन सत्यापित करें। तो इस लिंक पर आपको सिंपली कर देना है क्लिक। अगर आप यहाँ पर आप पुराने कैंडिडेट हैं तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने नया इंटरफेस ओपन होगा। तो इस नए इंटरफेस में आपको कुछ जानकारियाँ फिलअप करनी होती हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पर सिलेक्ट पेंशन स्कीम का। अब इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके तीनों यहाँ पर पेंशन आ जाते हैं, जैसे ओल्ड पेंशन, विंडो पेंशन और यहाँ पे दिव्यांग। जो आपको करना है आप उसे सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर हमें ओल्ड एज करना है, उसके बाद यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर डालना है, हमें यहाँ पर इंटर स्टेशन नंबर डालना है। स्टेशन नंबर कैसे निकालते हैं इसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन लिस्ट में यहाँ तक कि वीडियो के आई बटन में मिल जाएगा, उसे आप देख लीजिएगा स्टेशन नंबर निकालने का। और यहाँ पर आपको न्यू mobile number डाल देना है जो आपको link करना है। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके नए mobile number पर जो है ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल करके कैप्चर कोड यहाँ पर डाल करके सबमिट करना होता है। तो ये चलिए जानकारी इतनी हम भर लेते हैं।
सारी जानकारी को यहाँ पर भर लेने के बाद देख सकते हैं old age pension bank account number और यहाँ पर registration number वगैरह और यहाँ पर हमने नया mobile number जो डाला है उसे भी। अब वो अपडेट कर यहाँ पर सेंड कर देते हैं ओटीपी और ओटीपी हमारे मोबाइल पर देख सकते हैं आ चुका है और यहाँ पर आपका registration number भी पंजीकरण संख्या भी देखने को मिल जाता है। देखिए ये ओटीपी यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं और यहाँ से ओके कर देते हैं। Then दोस्तों ओके कर लेने के बाद ये आपके मैसेज बॉक्स में भी ओटीपी मिल जाएगा। ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे नीचे तो यहाँ पर भी आपको ओटीपी का सेक्शन मिल जाएगा। ओटीपी यहाँ पर डाल दिया है। अब यहाँ पर ये कैप्चर कोड यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं दोस्तों। फिलअप कर लेने के बाद जो है यहाँ पर अब हम सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। तो ध्यान रहे ओटीपी सही प्रकार से आप डालें यहाँ पर और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो mobile number है वो लिंक हो चुका है। आप नीचे आएंगे सेक्शन में देखेंगे your mobile number is update successfully proceed to application login. यहाँ पे देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है। अब आपको करना है अपने मेन पेज पे जाकर के लॉगिन, यानी कि हम आएंगे इस तरीके से मेन पेज पर और मेन पेज पर आ जाने के बाद ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे दोस्तों। स्लाइड करते हुए नीचे आएंगे वृद्धावस्था पेंशन में। उसके बाद यहाँ आप देखेंगे आपको जो भी जिसका भी करना है आपको क्लिक कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मुझे वृद्धा पेंशन का करना है तो यह योजना के विषय में क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने नया इंटरफेस ओपन होगा। अब यहीं से ही हमें लॉगिन करना होता है। तो यहाँ पे देखिए आवेदक लॉगिन लिखा हुआ है, इस पर हम कर देंगे क्लिक। इस पर जब हम क्लिक कर देंगे तो अब यहीं पर ही हमें जो है कुछ चीज़ों को भरना अनिवार्य होता है। जैसे कि यहाँ पर रजिस्टर mobile number हमारा यहाँ पर मांगता था और यहाँ पर साथ ही जो है registration आईडी मांगता था। तो registration आईडी भी आप निकालना जान के और mobile number भी link करना अब आप जान गए हैं। तो यहाँ पर हम जो है registration आईडी उसके बाद mobile number डाल करके ओटीपी डाल करके कैप्चर कोड डाल करके यहाँ पर जो है सबमिट करेंगे। तो यहाँ पर सारी चीज़ें भर लिया है हमने और यहाँ पे देखेंगे old age pension select कर लिया है, registration ID, mobile number, send OTP पर क्लिक कर देते हैं। सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे उसके बाद कैप्चर कोड डालेंगे फिर लॉगिन करेंगे। देखिए यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक कर दिया है, वेट फॉर ओटीपी का ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पर नीचे देखेंगे और ओटीपी जो है send to your registered mobile number और आपके लास्ट फोर डिजिट यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। थोड़ा सा वेट करेंगे, आपका जो है ओटीपी यहाँ पर आ चुका रहेगा। तो ओटीपी डाल करके यहाँ पर हम लॉगिन पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए लॉगिन पर क्लिक करते ही यहाँ हमारा जो है सबमिट हो चुका है। इसे हम यहाँ पे कट कर देंगे, सेव नहीं करेंगे। और यहाँ पर ऊपर देखेंगे आपका डैशबोर्ड ओपन हो चुका रहेगा। डैशबोर्ड में आपका यहाँ पर सब कुछ दिखाई देगा है। और यहाँ पे देखेंगे एप्लीकेशन फॉर्म फील्ड सक्सेसफुली, उसके बाद एप्लीकेशन फाइनली लॉग्ड है, उसके बाद application pending for Aadhaar verification का यहाँ पर दिखाई देगा। अब यहाँ पे देखेंगे आवेदनकर्ता का डैशबोर्ड, यहाँ पर उसका नाम, स्कीम का, उसके बाद registration आईडी, एप्लीकेशन नेम और आपका ऊपर mobile number भी link हुआ है जो अभी नए नए वो भी दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आप देखेंगे तो इसमें application pending for Aadhaar verification का दिया हुआ है। तो इसको वेरीफाई करने के लिए आपको करना क्या है कि इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए आना है आपको और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आधार ऑथेंटिकेशन का, इस पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तभी आप अपने यहाँ पर आधार ऑथेंटिकेशन कर पाएंगे। तो इस पर आप सिंपली आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए आपको आना है ऊपर तरफ स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो आपकी सारी जानकारी डाटा से प्राप्त की हुई यहाँ पर दिखाई देगी। यहाँ पर आप देखेंगे आवेदक का नाम और यहाँ पर आप देखेंगे आधार कार्ड नंबर डालना होगा। यहाँ पर आधार सत्यापन का ये पोर्टल है, इस पर ही आपको आधार कार्ड नंबर डालना है और यहाँ पर आपको सत्यापन करने का तीन मौका दिया जाता है। उसके बाद ये कैप्चर कोड डालना है, यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करना है, फिर क्लिक फॉर आधार ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है दोस्तों कि आपको जो है आपका नाम जो है आधार से और यहाँ पर जो है इससे मैच होना चाहिए। अगर मैच नहीं होगा तो यहाँ पर आपका आधार ऑथेंटिकेशन फेल हो जाएगा। देखिए सब कुछ डालने के बाद ओके करेंगे, ऑथेंटिकेशन के यहाँ पर भी फिर से ओके करेंगे। तो देखिए आर you sure for, उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर ओके करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं दो बार आपको यहाँ पर ओके करना है।
तो दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप आधार नंबर अपना डाल करके ऑथेंटिकेट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेज रिडायरेक्ट हो जाएगा और पुनः इसी पेज पर आप आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए आना है। ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हुए आप आएंगे तो यहाँ आप देखेंगे आपका जो यहाँ पर ऑथेंटिकेट का जो सिंबल यहाँ पर दिखाई दे रहा था, अब यहाँ पर आप देख पाएंगे दोस्तों कि आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेस, इस तरीके का आपको जो है टिक लग जाएगा और इस तरीके का यहाँ पर साइन बोर्ड दिखना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर प्रोसीड फॉर फाइनल प्रिंट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म की फाइनल प्रिंट ले सकते हैं। यहाँ पर जैसे आप फाइनल प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का आपको दिखाई देगा click here for application final print. तो आप यहाँ पर आप देखेंगे आपके यहाँ पर स्टेप थ्री भी आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली का ऑप्शन दिखाई देगा और आपके यहाँ पर जितने भी डाटा हैं वो यहाँ पर दिखाई देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने मोबाइल के थ्रू घर बैठे अपने आसानी से इसी आसान स्टेप को फॉलो करते हुए अपना KYC कंप्लीट कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी कुछ मदद मिली होगी। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर नोटिफिकेशन भी इनेबल करें आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त करने के लिए।